आप देख रहे हो Bio Learning Point और मैं हूँ आशीष। तो इस वीडियो में हम लेके आए हैं क्विक डाइजेशन की Tricks हैं, जिसमें हम लोग को बार बार अब NCERT रिवाइज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसी सभी कंपोजिशन को हम सिर्फ एक वर्ड की मदद से याद रख सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं Saliva का कंपोजिशन हमें कैसे याद रखना है। तो Saliva का कंपोजिशन याद रखने के लिए सिर्फ हमें एक वर्ड याद रखना है, सैली। सैली Saliva एक सिमिलर वर्ड है, तो इसको आप आसानी से याद रख सकते, याद रख सकते हो। एस से Saliva, ए से अमाइलेज, एल से लाइसोजाइम, ई से एंजाइम, इलेक्ट्रोलाइट्स। तो ये रही सिंपल ट्रिक Saliva को याद रखने की। और दूसरी ट्रिक की ओर चलते हैं। To memorise the function of large intestine. तो इधर हमें याद रखना है लिम्का वाओ। तो ली से हो गया Large intestine, एम से हो गया म्यूकस, एम से हो गया मिनरल्स, सी से हो गया सर्टेन ड्रग्स, ए से हो गया अब्जॉर्ब्स, की अब्जॉर्ब करता है ये सबको, वॉक से हो गया वाटर। मतलब कि Large intestine ये सभी सब्सटेंस को अब्जॉर्ब करता है। To memorise the function of small intestine. तो इधर हमें याद रखना है सीसा वाव। हमने Large intestine के लिए याद रखा था लिम्का वाव, और small intestine के लिए याद रखना है सीसा वाव। तो सी से हो गया small intestine, एस से हो गया शुगर्स, ए से हो गया अल्कोहल, और डब्ल्यू से हो गया वाव से हो गया वाटर। इसका मतलब ये सीसा वाव का मतलब हो गया small intestine ये सभी सब्सटेंस को अब्जॉर्ब करता है। अगली ट्रिक की ओर, to memorise the composition of bile juice. तो अब Bile juice का कंपोजिशन याद रखने के लिए ट्रिक है blood pressure by PCS exam. PCS exam के कारण ब्लड प्रेशर हुआ, तो इधर हमने उसे और शॉर्ट कर दिया है बीपी बाय पीसीएस एग्जाम। तो बी से हो गया हमें याद रखना है बाइल, पी से हो गया पिगमेंट्स बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन, ये हमें याद रहता है। पी से हो गया फॉस्फोलिपिड एंड सी से हो गया कोलेस्ट्रॉल और एस से हो गया सॉल्ट। नेक्स्ट ट्रिक की ओर, तो ये हो चुका है। हाँ, to memorise the composition of pancreatic juice. अब Pancreatic juice का कंपोजिशन याद रखने के लिए हमें याद रखना है पी प्लांट सी। तो पी से हो गया Pancreatic juice, पी से हो गया प्रोकॉर्बॉक्सी पेप्टिडेस, एल से हो गया लाइपेज, ए से हो गया एमाइलेज और एन से हो गया न्यूक्लिएज, टी से हो गया ट्रिप्सिनोजेन और सी से हो गया काइमोट्रिप्सिनोजेन। अब to remember the enzymes of small intestine, तो हमें इधर सिर्फ याद रखना है डीएनए स्मेल, मतलब डीएनए स्मेल कर रहा है। तो डी से हो गया डाईपेप्टिडेस, एन से हो गया न्यूक्लियोटाइडेस एंड न्यूक्लियोसाइडेस, एंड एस से हो गया सुक्रोज, एम से हो गया माल्टोज, ई से हो गया एस्मिन, एल से हो गया लाइपेज और दूसरे एल से हो गया लैक्टेजेस।
अब हमें भूल जाता है कि गैस्ट्रिक ग्लैंड में कौन कौन सी सेल्स होती हैं, तो इसको बहुत ही आसानी से याद रखने के लिए एक ट्रिक है, गुड मॉर्निंग पीएमओ। पीएमओ का मतलब हो गया प्राइम मिनिस्टर ऑफिस, इसको और शॉर्ट कर दिया जीएम पीएमओ। तो ठीक है, जी से हो गया गैस्ट्रिक ग्लैंड, एम से हो गया present in mucosa layer, gastric gland mucosa layer में प्रेजेंट होती है। पी से हो गया पेप्टिक सेल्स, एम से हो गया म्यूकस नेक सेल्स, ओ से हो गया ऑक्सिंटिक सेल्स। अब हमें याद भूल जाता है कि बक्कल कैविटी के फंक्शन कितने होते हैं, NCERT में लिखा है लेकिन हम याद रहता है दो से होते हैं, लेकिन कभी कभी भूल जाता है, इसके लिए भी छोटी सी ट्रिक बनाई है। तो बक्कल बक्कल कैविटी के फंक्शन याद रखने को लिए एक चीज़ याद याद रखनी, एफ एम रेडियो। तो एफ से हो गया फैसिलेशन ऑफ स्वॉलोइंग, एम से हो गया मैस्टिकेशन ऑफ फूड। अब कुछ डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स हैं, उसमें कौन कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और कौन कौन से मेन डाइजेस्टिव डिसऑर्डर है जो पूछ लिए जाते हैं, तो हमें इसके लिए याद रखना है C I D, crime investigation department. तो हम लोग डी के नीचे रखेंगे रिब लिखेंगे, फिर उसके बाद आई के नीचे लिखेंगे केवल आई, और बी सी के नीचे लिखेंगे बी। इसे केवल सिर्फ एक बार प्रैक्टिस करने की जरूरत है, फिर याद हो जाएगा। फिर सी आई डी, तो अब डी के नीचे हमने रिब लिखा है, आई के नीचे आई लिखा है और सी के नीचे केवल बी लिखा है, ये याद रखना थोड़ी सी। अब सी से हो गया कॉन्स्टिपेशन, सी आई डी वाला, आई से हो गया इंडाइजेशन, डी से हो गया डायरिया। तो रिब का क्या मतलब है, देखिए डी मतलब डायरिया में तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, आर आई बी मतलब रिब, तो आर से हो गया रिड्यूस अब्जॉर्प्शन डायरिया में होता है, और आई से हो गया increase the liquidity of faecal discharge, ये कैरेक्टरिस्टिक हो गया। बी से हो गया बोवेल मूवमेंट्स अबनॉर्मल फ्रिक्वेंसी, ये हो गए डायरिया के कैरेक्टरिस्टिक्स। और ये आई के नीचे इंडाइजेशन है जो, इसके नीचे दूसरा वाला आई है, ये डैश लगा है, तो इधर हो गया not properly digestion of food, indigestion में होता है। और सी से हो गया कॉन्स्टिपेशन, अब इसके लिए अलग भी हमने यूज़ किया, तो इसमें क्या होता है, bowel movement irregularities, bowel movement का इरेगुलेशन शुरू हो जाता है। तो एक और है, to memorise the digestive gland position. अब हम लोग तीन डाइजेस्टिव ग्लैंड NCERT में लिखी है, हम लोग नीचे से ऊपर चलते हैं। तो सबसे पहले नीचे कौन सी ग्लैंड होती है, लीवर, उसके बाद पैंक्रियाज आती है, फिर सबसे ऊपर सलाइवरी ग्लैंड आती है। तो हम इसके लिए नीचे से ऊपर जाएंगे, फिर उसके बाद याद रखेंगे ए बी बी, मतलब कि लीवर के लिए एब्डोमिनल कैविटी, और फिर पी पैंक्रियाज के लिए हो गया between the limbs of U shaped duodenum, और सलाइवरी ग्लैंड के, के लिए हो गया बक्कल कैविटी। तो ये थी quick memorizing tricks for digestion chapter in the form of flash cards. और अगर आपको ये Tricks पसंद आई हो तो इसमें 500 लाइक ठोकिए। तो इसके बाद मैं पूरी डाइजेशन चैप्टर्स की Tricks लाऊंगा। और अगर आपको और भी इस वीडियो से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप Bio Learning Point के Facebook page पर आप मैसेज कर सकते हैं। तो ये रहा Bio Learning Point.